खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
तो एक बार फिर से मॉर्निंग स्पेशल में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। बात मानसून और बारिश के कहर की कर लेते हैं। देखिए, करीब करीब पूरे देश में पहुँचने के बाद अब मानसून ने अपना प्रचंड रूप दिखाना शुरू कर दिया है। अभी तक मानसून की सबसे ज्यादा मार पड़ी है दक्षिणी गुजरात के वलसाड़ और वापी जिले में, जहाँ शनिवार और रविवार को हुई भारी बारिश के बाद बाढ़ जैसी स्थिति पैदा हो गई है। दोनों जिले के कुछ इलाकों में हालात इतने ज्यादा खराब हो गए हैं कि पानी भरने की वजह से लोगों के अपने घरों में कैद होना पड़ सकता है। मौसम विभाग ने आज भी वलसाड़ के साथ साथ गुजरात के नवसारी, दमन, दादरा, नगर हवेली में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है।
तीन तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है। पानी की मनमानी दक्षिण गुजरात में कैसे आफत लेकर आई है ये आप देखिए। गुजरात के दमन गंगा, औरंगा और कोलक नदी उफान पर है। वापी के निचले इलाकों में रहने वाले लोगों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। दक्षिण गुजरात के वापी में रविवार को एक सौ चौरासी एमएम बारिश हो गई एक ही दिन में। पहले शनिवार को वलसाड़ में एक ही दिन में रिकॉर्ड 214 एमएम बारिश हुई। पहले मानसून आया नहीं और आया तो एक या दो दिन में इतनी बारिश हो गई कि पंद्रह दिन की बारिश के बराबर ये बारिश कही जाएगी।
बिल्कुल, वलसाड़ के शहरी इलाकों का हाल भी बेहद खराब है। आज भी यहां पर तेज बारिश की चेतावनी जारी की गई है, जिससे हालात और ज्यादा खराब हो सकते हैं। देखिए ग्राउंड रिपोर्ट।
दक्षिणी गुजरात का वलसाड इलाका और देखिए जलभराव की कहानी यहाँ आम लोगों की समस्या खुद बता रही है। जो जोरदार जलभराव हुआ है, अभी जलभराव के बीच में अपने घरों से बाहर निकल के जो घरों का सामान अब पानी में पसरा है उसे बाहर निकाला जा रहा है, घरों में वापस ले जा रहे हैं। पानी देखिए किस हद तक चढ़ा हुआ है। अभी घर के गुंबद के बाहर वो महिला खड़ी हैं, घुटने तक उनके पानी है। अभी जब सड़क पर आई थी तो कमर तक पूरा पानी था। अब इस समस्या के बीच में, जलभराव के बीच में प्रवाह देखिए पानी का। अब ये इस गली से जो ऊपर का इलाका है उस इलाके से बड़े तेज प्रवाह में जो ये पानी है इस तरफ आ रहा है। जो ये निचले इलाके हैं लगातार पानी से भरते जा रहे हैं। एक घर हम आपको दिखाते हैं, देखिए कितनी ऊंचाई में इसमें पानी भरा हुआ है। सामने एक बाइक खड़ी है और बाइक भी काफी हद तक पानी में डूबी हुई दिखाई दे रही है। पूरी तरह से जलभराव है। अब ये समस्या इतनी जटिल है यहाँ की कि लोगों ने भी हार मान ली है। या तो अपना घर कुछ फुट की ऊंचाई पे बनवाते हैं या तो फिर इसी तरीके से पानी के इस दौर में, इस बरसात के टाइम पर सभी घरों में जलभराव की समस्या एकदम परमानेंट बनी हुई है। कैमरा पर्सन अनिल के संग अजय दुबे, ABP News, प्रसाद।
देखिए, इस तरह की जब तस्वीरें आती ना तो लोग बारिश को दोष देते हैं। जी नहीं, बारिश का इसमें कोई दोष नहीं हो सकता है कि ज्यादा बारिश हो गई हो, लेकिन वाटर लॉगिंग को लेकर सड़कें इस तरह से बनाई जाती हैं अब कि निकासी की कोई जगह नहीं है, इसीलिए इस तरह के हालात बनते हैं। वलसाड़ के कुछ इलाकों में तो बारिश का पानी उतरने के बाद एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई है पीने की पानी की। प्रतिमा,
बिल्कुल, क्योंकि यहाँ हैंडपंप और नलों में गंदा पानी आ रहा है।
दक्षिणी गुजरात के वलसाड इलाके में जो लगातार बारिश हो रही थी अब वो रुकी है। धीरे धीरे लोग घरों के बाहर निकल रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर पानी भरने के लिए कुछ बच्चे आए हैं और जब पानी भरने के लिए अब इस हैंडपंप को चलाया जा रहा है तो देखिए किस तरह का पानी निकल रहा है। ये मटमैला पूरी तरह से गंदा पानी है। बरसात के बाद जो ये हैंडपंप है वो भी काफी ज्यादा डूब गया था और ये जर्जर हैंडपंप है। अब इस हैंडपंप के अंदर जो, जो बारिश का पानी था, जो आसपास की नालियों का मलबा का गंदा पानी था, तो जो इसका वाटर है वो अंदर का जो वाटर लेवल है वो पूरी तरह से गड़बड़ हो गया है। और इसके बाद देखिए गंदा पानी लगातार बाहर निकल रहा है। अब लोग कह रहे हैं कि इसको जब देर तक चलाया जाएगा तो उसके बाद इससे अब साफ पानी निकलेगा। और जिस तरीके का ये पानी निकल रहा है, किस तरीके का ये गंदा और विषैला पानी है, इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो अब जो जल भराव है वो धीरे धीरे उतर रहा है, पर अपने पीछे अपना असर छोड़ के जा रहा है। घरों से लोग पानी निकाल रहे हैं, जो गाड़ियां बीच में थी वो फंस के खराब हो गई हैं। और इस तरह के जो हैंडपंप हैं जिनसे आम दिनों में लोग पानी निकाला करते थे, अपने आम जनजीवन के लिए इस्तेमाल करते थे, वो भी अब प्रभावित हैं, जो कुछ देर बाद ठीक होने की उम्मीद आम लोग लगा रहे हैं। कैमरा पर्सन अनिल के संग अजय दुबे, ABP News, वलसाड।
तो गुजरात का हाल बेहाल है। अब आपको मध्य प्रदेश की भी तस्वीरें दिखाते हैं, जहां गुना का हाल बहुत बुरा है। यहां लगातार हो रही बारिश के चलते नदी नाले उफान पर हैं। बारिश के चलते गुना शहर के कई इलाकों में पानी भर गया है। देखिए किस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं। बाहरी इलाकों में लोग जान जोखिम में डालकर उफनते नदी नालों को पार कर रहे हैं। गुना में भारी बारिश के बाद शहर को राजस्थान के कोटा से जोड़ने वाले हाईवे पर गाड़ियों की आवाजाही पर भी असर पड़ा है। देखिए किस तरीके से लोग जान हथेली पर रखकर किस तरीके का रिस्क ले रहे हैं। ABP News अपील करता है कि आप इस तरीके का रिस्क बिल्कुल ना लें, बिल्कुल जरूरी ना हो तो घरों से बाहर भी ना निकलें।
देखिए, मॉर्निंग स्पेशल की खासियत यह है कि अगर हम कोई खबर आपको दिखाते हैं तो उसको हर पहलू में समेट देते हैं। मैदानी इलाकों का हाल प्रतिमा हमने आपको दिखाया, दर्शकों को दिखाया। उत्तराखंड का भी हम चाहते हैं कि आप हाल देखें। उत्तराखंड के रामनगर में देखिए क्या स्थिति पैदा हो गई है। बारिश में बरसाती नदी नाले यहाँ उफान पर है। कौन कहेगा इन तस्वीरों को देखकर कि ये नदी नाला है केवल। बारिश के चलते एनएच 121 पर बरसाती नाला उफान पर ऐसा आया कि ट्रैफिक दो घंटे तक रुक गया। हालांकि रास्ता रोके जाने के बाद भी कई लोग अपनी जान जोखिम में डालकर नाला पार कर रहे थे। इस बीच एक बाइक सवार भी तेज चपेट में आ गया इस बहाव के। हालांकि राहत की बात यह है कि वहां पर जो लोग मौजूद थे उन्होंने इस युवक की जान बचा ली। न जाने क्यों लोग इस बात को समझते नहीं है कि दुर्घटना से देर भली, कुछ घंटों का इंतजार आप भले ही कर लें, लेकिन सुरक्षित अपने गंतव्य तक पहुंच जाएं, ये महत्वपूर्ण है।
उत्तराखंड के चंपावत में बारिश के बाद सड़क पर पहाड़ों का मलबा आने से रास्ता जाम हो गया है। पहाड़ों का मलबा सड़क पर आने के बाद यहां गाड़ियों की लंबी कतार लगी हुई है और यात्रियों को पैदल ही काफी दूर तक जाना पड़ रहा है। प्रशासन ने सड़क से मलबा हटाने के लिए जेसीबी मशीन लगाई है ताकि जल्द से जल्द रास्ते को साफ किया जा सके।